ये वीडियो आपका बहुत अमाउंट या फिर वो एसईओ कह लीजिए, ASO कह लीजिए, वो जो वहाँ पे लगने वाला है प्रमोशंस वगैरह में, आपका बहुत सारा अमाउंट जो प्रमोशन में लगने वाला है उसको ये कम कर देगा। प्ले स्टोर में दोस्तों टाइटल, डिस्क्रिप्शन, आइकन्स, स्क्रीनशॉट, उसके बाद मैनेजिंग रेपुटेशन, ये पांच पॉइंट्स के ऊपर मैं आपको बहुत ही डिटेल में आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो कॉमा क्या करता है कि वर्ड को सेपरेट कर देता है, तो कॉमा डालना बिल्कुल भी मत भूलिए जब भी आप डिस्क्रिप्शन डालते हो तो। Hello friends, welcome back to meratemplate। दोस्तों आज इस वीडियो में हम एप्लीकेशन सर्च ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बहुत ही डिटेल्ड में समझेंगे। हालांकि मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी दो वीडियो बना दिए हैं पहले से ही, और उन दोनों ही वीडियो पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और उन दोनों ही वीडियो पे कमेंट्स आ रहे थे कि भैया प्लीज़ थोड़ा डिटेल्ड में और समझाइए, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि बिना पैसे के, मतलब बिना प्रमोशन के अगर आप अपने एप्लीकेशन पे डाउनलोड लाना चाहते हो तो वो एक ही वे है, वो है एप्लीकेशन सर्च ऑप्टिमाइजेशन। और आप ये सभी अच्छे से जानते हैं कि प्रमोशन में कितना ज़्यादा पैसा लगता है। तो ये वीडियो आपका बहुत अमाउंट या फिर वो एसईओ कह लीजिए, ASO कह लीजिए, वो जो वहाँ पे लगने वाला है प्रमोशंस वगैरह में, आपका बहुत सारा अमाउंट जो प्रमोशन में लगने वाला है उसको ये कम कर देगा, ठीक है। ये वीडियो आपका उस अमाउंट को कम कर देगा, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों ASO के बारे में, एप्लीकेशन सर्च ऑप्टिमाइजेशन। इस वीडियो में बात करूंगा मैं Google Play Store और एप्पल के App Store के बारे में। अगर आप प्ले स्टोर की बात की जाए तो प्ले स्टोर में आप सभी को पता है कि हालांकि हम गूगल और एप्पल के दोनों के एल्गोरिदम तो नहीं समझ सकते हैं, लेकिन फिर भी इतना तो हम जानते हैं कि टाइटल और डिस्क्रिप्शन बहुत मेन रहता है। App Store में टाइटल और शॉर्ट डिस्क्रिप्शन बहुत मेन रहता है, ठीक है। तो अब बात की जाए टाइटल, अगर आप एंड्रॉयड के लिए, हालांकि दोनों के लिए सेम है जो मैं बताने वाला हूँ, दोनों पे ही आप यूज़ करोगे तो ज़्यादा फायदा होगा। अब बात करते हैं Google Play Store के बारे में। Google Play Store में दोस्तों टाइटल, डिस्क्रिप्शन, आइकन्स, स्क्रीनशॉट, उसके बाद मैनेजिंग रेपुटेशन, ये पांच पॉइंट्स के ऊपर मैं आपको बहुत ही डिटेल में आपको समझाऊंगा, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले टाइटल के बारे में, ठीक है। टाइटल कैसा रखना चाहिए आपके एप्लीकेशन का, ठीक है, क्योंकि दोस्तों टाइटल ये सेकंड थिंग होता है जो बात मतलब दिखता है यूजर्स को। सबसे पहले यूजर्स को आइकन दिखता है, उसके बाद यूजर्स का ध्यान जाता है टाइटल पे। लेकिन अगर आपका टाइटल बेस्ट है तो लोग जब किसी को शेयर करना चाहते हैं तो मतलब मुंह से बोलते हैं ना कि यार ये एप्लीकेशन डाउनलोड करो, तो टाइटल बहुत ही ईजी होना चाहिए, मतलब, अ, वो इतना आसान होना चाहिए, बोलने में इतना हार्ड नहीं होना चाहिए कि यार बहुत ही अजीब सा लग रहा है ऐसा, ठीक है। तो इसलिए टाइटल कभी भी ऐसा रखिए कि जो बोलने में आसान हो, ठीक है। उसके बाद में टाइटल, आप एक और एग्जांपल देता हूँ, आप सभी को पता है पेटीएम, आप जाके प-, प्ले स्टोर पे सर्च करना, प्ले स्टोर पे जब आप पेटीएम सर्च करोगे तो वहाँ पे उनके टाइटल में ना और भी बहुत सारी चीज़ें आई हैं जो उनके एप्लीकेशन के अंदर है, जैसे UPI, money transfer, recharge, bill payment, ये भी उन्होंने वहाँ पे डाल के रखा हुआ है, ठीक है। क्यों? क्योंकि लोग सिर्फ पेटीएम सर्च नहीं करते हैं, उससे रिलेटेड अगर ये सर्च करें तो भी पेटीएम वहाँ पे दिखता है टॉप टेन सर्च रिजल्ट में, ठीक है। तो आपका जो एप्लीकेशन है आप किसी भी कैटेगरी का application बनवा लीजिए तो उस कैटेगरी से लोग ज़्यादा क्या, मतलब उस कैटेगरी से रिलेटेड जो एप्लीकेशंस हैं उनके भी टाइटल्स आप देखिए और उससे रिलेटेड लोग क्या सर्च करते हैं, ठीक है। ये आपको कीवर्ड प्लानिंग पहले करनी है, गूगल एडवर्ड पे आप जाके देख लो, फ्री कीवर्ड प्लानिंग आप वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो वो टाइटल आपको रखना है अपने application का, ठीक है। अब बात करते हैं डिस्क्रिप्शन के बारे में। टाइटल आपको समझ में आ गया, एक तो बोलने में ईजी होना चाहिए, वो आप अपने application का ऐसा टाइटल रखिए, ठीक है। दूसरा, वो सर्च लिस्ट में भी आना चाहिए, इसलिए आप टाइटल थोड़ा, क्योंकि हंड्रेड वर्ड्स तक आप टाइटल लिख सकते हो, ठीक है, प्ले स्टोर में, तो वहां पे टाइटल के साथ साथ उससे रिलेटेड और क्या लोग सर्च करते हैं वो भी आप वहां पे लिख दीजिए। अब बात करते हैं डिस्क्रिप्शन की। डिस्क्रिप्शन कैसा होना चाहिए या शॉर्ट डिस्क्रिप्शन कैसा होना चाहिए। शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दोस्तों आपके application के अंदर या फिर शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में आप कीवर्ड यूज कर सकते हो, आ, मतलब कि आपके application के अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं या फिर आपके application किस कैटेगरी से रिलेटेड है, ये आप शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में डालिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन जो फुल डिस्क्रिप्शन होता है, यहीं पे आप लोग गलती करते हो क्योंकि डिस्क्रिप्शन बहुत मेन होता है और गूगल ज़्यादातर, गूगल का एल्गोरिदम है कि वो जो भी कीवर्ड्स लेता है ज़्यादातर डिस्क्रिप्शन से लेता है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत ही सजा के अच्छे से आपका जो कीवर्ड, आपके application का जो कीवर्ड ज़्यादा रैंक करता है, आपके application के कैटेगरी का जो कीवर्ड कोई होगा ऐसा जो ज़्यादा रैंक करता होगा, ठीक है। जैसे वीडियो स्टेटस में वीडियो स्टेटस फॉर व्हाट्सएप ये ज़्यादा सर्च करते हैं लोग, ठीक है। तो इस कीवर्ड को आपको अपने डिस्क्रिप्शन में एटलीस्ट फाइव टाइम्स तो कहीं ना कहीं पुट करना है। अब होता क्या है कि आप लोग डिस्क्रिप्शन जब मैं बताता हूँ कि ऐसे ऐसे ASO को यूज़ करना चाहिए या फिर ASO के कीवर्ड्स को ऐसे यूज़ करना चाहिए, तो आप लोग क्या करते हो कि आप लोग भर भर के डाल देते हो डिस्क्रिप्शन। ऐसा भी नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन पढ़ने में आसानी होनी चाहिए, पढ़ने में मज़ा आया उसको, ठीक है, थोड़ा फन टाइप लगना चाहिए। उसके बाद में आपके एप्लीकेशंस के फीचर्स वहाँ पे आपको बताने हैं। उसके बाद में आपका जो उससे रिलेटेड ज़्यादा सर्च होता है वो आपको at least five to six times कहीं ना कहीं पुट कर देना है। And don't forget to give comma, ठीक है। कॉमा आप दोगे वहाँ पे तो उससे जो वर्ड होता है थोड़ा सेपरेट हो जाता है, ठीक है। तो काम, कॉमा देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब भी आप डिस्क्रिप्शन लिखते हो। और आप सभी को पता है गूगल पे जब हम यूट्यूब पे भी टैग डालते हैं तो कॉमा डालना बहुत ज़रूरी रहता है, ठीक है। तो कॉमा क्या करता है कि वर्ड को सेपरेट कर देता है, तो कॉमा डालना बिल्कुल भी मत भूलिए जब भी आप डिस्क्रिप्शन डालते हो तो, ठीक है। और उसके साथ साथ एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है कि वो जो डिस्क्रिप्शन है आपका application, जो आपके application के यूजर्स हैं, जो आपके टारगेटेड ऑडियंस हैं, उनकी लैंग्वेज क्या है, मतलब ज़्यादातर लोकल लोकलाइजेशन जो होता है वो भी आपको वहाँ पे ध्यान रखना है। अगर वो हिंदी ही बोलते हैं, इंग्लिश कोई जानता ही नहीं है, तो बेहतर है कि आप डिस्क्रिप्शन हिंदी में लिखिए और कीवर्ड्स जो हैं उसी तरीके से सजा के लिखिए, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये हो गया टाइटल और डिस्क्रिप्शन। इसको अगर आप अच्छे समझ लेते हैं, मतलब वैसे तो मैंने समझा दिया, लेकिन इसको लिखते टाइम आपको समझना है कि क्या और कहाँ कैसे पुट करना है, ठीक है। अब बात करता हूँ आइकन्स के ऊपर, ठीक है। दोस्तों आइकन्स की जब बात आती है, आप लोग सोचते हो application का आइकन कैसा होना चाहिए, 512 बाई 512 का होना चाहिए, एक अच्छा सा डाल दिया कैसा भी, तो वैसा मत डालिए कभी भी आइकन्स। आइकन्स दोस्तों मतलब एक application का फर्स्ट लुक जो होता है, जब भी हम कुछ सर्च करते हैं, application देखते हैं, या अगर आपका application टॉप टेन में आ जा रहा है तो आइकन बहुत मेन है। अगर आपका आइकन अच्छा है, यानी कि आइकन से पता चल जाना चाहिए कि आपके application में क्या होने वाला है, ठीक है। तो आइकन को देख के लोग ज़्यादातर डाउनलोड कर लेते हैं। आपको पता भी नहीं होगा दोस्तों ऐसे बहुत सारे डेवलपर्स हैं जिनको इन सभी ट्रिक्स के बारे में पता है और उनके application में कुछ भी नहीं होता, फिर भी वो मिलियंस ऑफ Downloads करवा लेते हैं यूजर से, ठीक है, क्योंकि वो इन सभी चीज़ों को जानते हैं, यूज़र बिहेवियर को समझते हैं वो, ठीक है। तो आइकन में आप थ्री डी थोड़ा यूज़ कीजिए, आपके application में क्या फीचर्स हैं या आपका application क्या है वो आपके आइकन से समझ आ जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ स्क्रीनशॉट्स के बारे में, ठीक है। दोस्तों स्क्रीनशॉट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट्स में ज़्यादातर application जब आप play store पे डालते हो आप लोग क्या करते हो, स्क्रीनशॉट लिया, आपके application के अंदर का ही कोई एक आध दो स्क्रीनशॉट लिया और डाल दिया। वैसा नहीं करना चाहिए कभी भी, उसको डिज़ाइन पे फोकस कीजिए। जितना अच्छा डिज़ाइन होगा उतना ज़्यादा यूजर समझ, अगर आप play store पे टाइटल, डिस्क्रिप्शन, आइकन्स और स्क्रीनशॉट पे इतना ध्यान दे रहे हो तो यूजर भी समझ जाएगा कि ज़रूर application में कुछ अलग मिलने वाला है, क्योंकि आपका वो टाइम ही सम, मतलब एटलीस्ट अगर हम भी किसी application को देखते हैं तो उसके टाइटल, डिस्क्रिप्शन और स्क्रीनशॉट से समझ जाते हैं कि यस इन्होंने application पे भी वर्क किया होगा, वरना कैसे भी डाल के रख दो कोई यूजर डाउनलोड नहीं करेगा, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट्स पे भी आपको ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट, उसके साथ साथ वहां पे प्रोमो वीडियो रहता है, आप सभी को पता है, या फिर वो App Store हो या Google Play Store, वहां पे प्रोमो वीडियो डालने के लिए ऑप्शन दिया गया आपको। तो यूज उससे ना एक फ़ायदा और होगा आपको, अगर आप प्रोमो वीडियो डालते हो तो यूज़र जब आपके application को देखेंगे play store पे, वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है सिक्सटी परसेंट तक यूजर्स वॉच जरूर करते हैं। मैं भी वीडियोस वॉच करता हूँ, देखता हूँ application के अंदर क्या फीचर्स है, उसके बाद मैं डाउनलोड करता हूँ। तो उस वीडियो से आपको ये भी पता चल जाएगा कितने लोगों ने देखा, यानी कि आपके application को सिर्फ देखा कितने लोगों ने, भले डाउनलोड ना किया, एटलीस्ट उससे ये तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो, प्रोमो वीडियो बेस्ट रहता है। प्रोमो वीडियो में आपके application के अंदर क्या होने वाला है ये सारी चीज़ें वहाँ पे आप डाल सकते हो, ठीक है। और उस प्रोमो वीडियो का एक और फायदा होता है कि आप उसको प्रमोट कर सकते हो, प्रमोशन के थ्रू यूजर्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों मैनेजिंग रेपुटेशन के बारे में। ये पांचवा पॉइंट कुछ अलग है, मतलब कुछ नया है। डिस्क्रिप्शन आप समझ गए, टाइटल समझ गए, स्क्रीनशॉट समझ गए, आइकन समझ गए क्या होना चाहिए, लेकिन मैनेजिंग रेपुटेशन क्या होता है दोस्तों? अगर आपका ऑलरेडी कोई application play store पे रन कर रहा है और आप दूसरा application बनवाते हो तो आपको दोबारा उतनी मेहनत ना करनी पड़े, इसके लिए बेहतर है कि आप अपनी रेपुटेशन बनाए रखें अपने यूजर्स के सामने, ठीक है। तो वो बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जब भी आपके यूजर्स application डाउनलोड करते हैं, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं फीडबैक भी देते हैं और रेटिंग रिव्यूज़ डालते हैं play store पे नीचे वहाँ पे। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उनके हर रिव्यूज़ का रिप्लाई दो। आपको पता है बड़े-बड़े एप्लीकेशंस रिप्लाई ज़रूर करते हैं, वो अपनी रेपुटेशन को बरकरार रखते हैं, ठीक है। तो रिव्यूज़ और जो रेटिंग्स है उनका जब आप, जो भी फीडबैक वहाँ पे आ रहा है उनको जब आप रिप्लाई दोगे ना तो उनको समझ में आएगा यस आप एक्टिव हो। ऐसा नहीं कि play store पे application डाल के छोड़ दिया है, हाँ भाई मैं दूसरा कहीं और ध्यान दे रहा हूँ, ऐसा नहीं। आप वहाँ पे एक्टिव हो और यूजर्स पे फोकस कर उनके फीडबैक को फीड फॉरवर्ड में आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों पे अगर फोकस करोगे तो एक तो रेपुटेशन आपको ऑब्वियसली वहाँ बना के रखनी ही पड़ेगी, क्योंकि अगर आपका दूसरा application भी आने वाला है भविष्य में तो आप एक बार डालो, यूजर्स डाउनलोड करके जरूर देखेंगे उसमें है क्या, ठीक है, बिना प्रमोशन के, ठीक है। यानी कि आपको बहुत ज़्यादा जो अमाउंट लगने वाला है वो आपका बच जा रहा है, ठीक है। तो वहां पे आपको क्या करना है कि हर रिव्यूज़ का जो उन्होंने रिप्लाई दिया है, भले ही वन स्टार दिया हो, कुछ अलग फीडबैक दिया हो, तो उसको समझो और अपनी गलती को मान के उस एप्लीकेशन में इंप्रूवमेंट लाओ। उससे आपको एक चीज़ का और फायदा होगा, इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपके एप्लीकेशन में कहाँ क्या बग्स है, आप उसे इंप्रूव कर सकते हो। आप सभी को पता है ना, जब एप्लीकेशन हम डेवलप करते हैं तो हम एक टेस्टर रखते हैं, यानी एक, एक हमारा डेवलपर रहता है दूसरा जो उसको टेस्ट करता है, ठीक है, कि इसमें कहाँ क्या बग्स हैं। तो वो जो ऑडियंस है, यूजर्स, वो वही काम कर रहे हैं, आपके एप्लीकेशन के बग्स को बता रहे हैं, यानी कि आप अपने एप्लीकेशन को इंप्रूव कर पाओगे ताकि दूसरे यूजर्स जो नए डाउनलोड्स करेंगे उस पर उनको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो पुराने यूजर्स ये जो आपको फीडबैक देते हैं, इनको फीड फॉरवर्ड में कन्वर्ट करने से आपका ये फायदा रहता है, यानी कि एक तो आपका रेपुटेशन भी वहाँ पे बना रहता है कि यस, इस एप्लीकेशन का जो ओनर है वो हमारी बातों को समझ रहा है, ऐसा यूजर समझते हैं, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो में सब कुछ समझ आ गया होगा कि एग्जैक्टली आपको क्या करना चाहिए जब आप प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन को डालते हो, और इन सब चीज़ों को बारीकी से फॉलो करोगे तो आपके एप्लीकेशन पे प्रमोशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप ऐसे ही अच्छा खासा डाउनलोड आपके एप्लीकेशन पे आ जाएगा, और अच्छे खासा डाउनलोड का मतलब आप वहाँ पे अच्छा खासा अर्न कर पाओगे। मेरा मतलब है अर्निंग से भी, कि क्योंकि डाउनलोड से सिर्फ इनफ नहीं होता है, आपको वहाँ पे अर्निंग भी करना है, ठीक है। तो ये फर्स्ट स्टेप है, इसको कंप्लीट फॉलो कीजिए। और अगर आपको कुछ ये नॉलेजेबल लगा हो, येस कुछ तो नॉलेज दिया इस बंदे ने, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।